नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नीरज और आपकी apniekaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग अपने पुराने सीरीज़ जो कि यूनिवर्सिटी में पूछे हुए क्वेश्चंस को जो है डिस्कस कर रहे हैं, जो कि यहाँ पर भी ये क्वेश्चन जो हम लोगों ने लिया है ये आपका यूनिट वन का ही क्वेश्चन है और जो कि प्रॉब्लम नंबर नाइन है। तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या कहा गया है, using Maxwell loop current method find current in nine ohm resistor. यानी कि एक डायग्राम दिया हुआ है और उसमें कहा गया है कि ये जो नौ ओम का रेजिस्टेंस है इसमें आप करंट की वैल्यू जो है वो फाइंड करिए, और उसके लिए फाइंड करने के लिए आपको जो इस्तेमाल करना है वो क्या यूज़ करना है आपको loop करंट मेथड, यानी कि loop analysis या कह सकते हैं कि mesh analysis ही आपको अप्लाई करना है। तो देखिए उसमें आ, क्या तरीका होता है, हम सबसे पहले क्या करते हैं कि loop एज्यूम करते हैं, ठीक है। तो loop एज्यूम करते हैं तो यहाँ देखोगे तो एक दो और तीन, तीन loop हैं और उनकी करंट हम अपनी तरफ से मान लेंगे। तो हमने ये मान लिया कि यहाँ की करंट कितनी है I one, ये करंट कितनी है आपकी आई टू और ये करंट है आपकी I three. अब ये जो करंट फ्लो हो रही है इसको हम चाहें तो ऐसे डॉटेड लाइन से भी दिखा सकते हैं कि ये loop की करंट है, किस किस ब्रांच में कितनी कितनी फ्लो हो रही है। तो देखिए मैं यहाँ पे डॉटेड लाइन से भी दिखा देता हूँ जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। तो देखिए ये यहाँ पे दिख रहा है कि ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में आपकी करंट जो है वो फ्लो हो रही है। फर्स्ट loop की भी, सेकंड loop की भी अगर आप देखेंगे तो सेकंड loop की भी ऐसे ही करंट आपको मिल जाएगी, आप देखिए, और ऐसे ही आपकी जो है थर्ड loop की भी करंट आपको मिलेगी। तो इस तरीके से हम लोगों ने जो है कर लेते हैं। आप पेपर में इसको नहीं भी करोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं है। बस आपको ध्यान रखना है कि हाँ इसका मतलब ये जो हम लोगों ने क्लॉकवाइज बनाया इसका क्या मीनिंग होता है, ये आपको ध्यान रहना चाहिए। इसके बाद जो है हम लोग को प्लस माइनस लिखना होता है। तो प्लस माइनस लिखने के लिए हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ कि अगर कोई रेजिस्टेंस आर है और यहाँ पे वो एंटर कर रही है कोई भी करंट I, तो जहाँ एंटर करेगी प्लस और जहाँ बाहर आएगी वो माइनस होगा। तो उसको ध्यान में रखते हुए हम यहाँ पे प्लस माइनस लिखेंगे। तो देखिए करंट ये है ऐसे जा रही होगी तो ऑब्वियस सी बात है इसमें इस तरफ से एरो बना हुआ है, तो यहाँ पर क्या होगा प्लस, यहाँ पर क्या हो जाएगा माइनस। इसमें डाउनवर्ड है यानी कि ऊपर प्लस नीचे माइनस। इसमें देखिए तो करंट अपवर्ड दिख रहा है तो यहाँ पे प्लस और यहाँ पे माइनस। इसमें आपका लेफ्ट से राइट है तो यहाँ पे प्लस और यहाँ पर माइनस। ऐसे ही इस पाँच ओम की बात करें तो डाउनवर्ड है तो ऊपर प्लस और नीचे क्या हो जाएगा माइनस। यहाँ पे देखिए तो पाँच ओम में थर्ड loop में अपवर्ड है तो यहाँ नीचे प्लस और ऊपर माइनस हो जाएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, एक एक करके तीनों loop में जो है केवीएल अप्लाई करेंगे। तो तीनों loop में केवीएल अप्लाई करना है तो सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट loop की। तो फर्स्ट loop में आप देखिए तो हम लिख सकते हैं Apply KVL in loop one. अब फर्स्ट loop में केवीएल लिख तो लिया, अब अप्लाई करेंगे तो अप्लाई करने के लिए सपोज मैं यहाँ से थ्री से स्टार्ट कर रहा हूँ और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही जा रहा हूँ। तो देखिए प्लस से कहाँ जा रहे हैं, माइनस। तो ध्यान रखना है कि आ, मैं यहीं पे लिख दे रहा हूँ कि अगर हम प्लस से माइनस की तरफ जाएंगे तो हमेशा जो है आपको माइनस वैल्यू लेनी है, और अगर आप माइनस से प्लस की तरफ जा रहे हैं तो हमेशा आप पॉजिटिव वैल्यू ही कंसिडर करेंगे। तो उसको देखते हुए आप यहाँ पर अप्लाई करिए। तो देखिए प्लस से कहाँ जा रहे हैं, माइनस की तरफ, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस का थ्री और करंट कितनी है वो है इस ब्रांच की, देखिए एक ही करंट है वो कौन सी है, I one, तो I one लिख लिया। फिर प्लस से माइनस, यहाँ पे दो करंट है तो लिखेंगे माइनस और दोनों अपोजिट हैं तो I one minus I two, जिस loop में रहते हैं उस loop की करंट को हमेशा बड़ा माना जाता है, तो क्या लिखेंगे माइनस का टाइम फोर और I one minus I two. फिर यहाँ पर आने के बाद माइनस से प्लस तो क्या हो जाएगा प्लस ट्वेंटी सेवन बराबर जीरो। तो इस तरीके से जो है हमारा फर्स्ट loop की इक्वेशन मिल जाएगी। अब इसको अरेंज कर लेंगे हम लोग, तो अरेंज आप जब करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस का सेवन I one plus का four I two is equal to minus का ट्वेंटी सेवन। ये आपकी इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो जाएगी। अब ऐसे ही हम यहाँ पे लिख लेंगे apply KVL in loop two, जो सेकेंड loop में हम लोग केवीएल अप्लाई करेंगे। तो देखिए हमने लिख लिया apply KVL in loop two, KVL का मतलब किरचॉफ वोल्टेज लॉ। अब यहाँ पर फिर से मैं इस पॉइंट से ही स्टार्ट करूँगा, यहाँ पे नाइन से, अब क्लॉकवाइज में ही ट्रेस करूँगा। तो देखिए प्लस से माइनस की तरफ जा रहे हैं तो क्या लिखेंगे हम, माइनस का नाइन और करंट कितना है आई टू। फिर प्लस से माइनस तो क्या लिखेंगे माइनस का फाइव और करंट क्या होगी, दो करंट है, दोनों अपोजिट है तो इसलिए लिखा जाएगा I two minus I three. फिर इधर आएंगे प्लस से माइनस तो क्या लिखेंगे माइनस का फोर और करंट कितना है, अगेन यहाँ पे दो हैं, एक आई टू और दूसरा I one, और दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं तो इसलिए क्या लिखा जाएगा I two minus I one बराबर जीरो। हमेशा ध्यान रखना है जिस loop में रहते हैं उस loop की करंट को हमेशा बड़ा माना जाता है, तो ये चीज़ आपको ज़रूर ध्यान रखनी है। अब इसके बाद अब इसको फिर से अरेंज करेंगे तो हमें देखिए अरेंज करने पे क्या मिल जाएगा, I one का वैल्यू है, I one एक ही टर्म है यहाँ पे तो माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो लिखेंगे फोर I one minus तो नौ पाँच चौदह, चौदह चार अट्ठारह, माइनस का एटीन आई टू, फिर इसके बाद आई थ्री माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो प्लस फाइव I three बराबर जीरो, ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर सेकेंड। अब लास्ट बच जाता है आपका loop थ्री। तो loop थ्री में क्या होगा, आप देखिए तो एक करंट सोर्स आ गया और वो एक ही loop में इन्वॉल्व है, तो एक ही loop में इन्वॉल्व है तो इसका मतलब क्या, हमको डायरेक्ट करंट की वैल्यू मिल जाएगी। तो डायरेक्ट निकालना है। अब हमको बस इतना ही देखना है कि जो हमने माना है और जो यहाँ दिया है, दिया देखिए डाउनवर्ड है, हमने माना भी डाउनवर्ड है, तो जब दोनों सेम डायरेक्शन में है तो हमें बड़े आराम से I three की वैल्यू नॉर्मली कितना हो जाएगा, जो भी यहाँ पे लिखा होगा वही हो जाएगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं from diagram from diagram I three बराबर सिक्स एम्पियर ना, यहाँ पे डायग्राम को देखते हुए I three की वैल्यू कितनी होगी सिक्स, यहाँ पे जो होता है वो लिख दिया जाता है, तो वो हमने यहाँ पे लिख लिया। अब तीनों इक्वेशन हो गई है। अब इन तीनों इक्वेशन को सॉल्व करके I one, I to और I three की वैल्यू हमको मिल जाएगी। तो हम यहाँ पे सिंपली एक लाइन लिखेंगे। तो देखिए सॉल्व करने पे I one और आई टू की वैल्यू मिल गई है five point five zero और आई टू की मिल गई है two point eight nine और I three तो ऑलरेडी हमको पहले से ही पता है सिक्स एम्पियर। तो इस तरीके से I one, I to और I three तीनों वैल्यू मिल गई हैं। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, नाइन ओम में करंट निकालो। तो नाइन ओम में करंट निकालो ये पूछा गया है। तो आप देखिए अब डायग्राम में कि नाइन ओम में कौन सी करंट फ्लो हो रही है, तो ये वाली करंट हो रही है और ये कौन सी करंट है, आई टू है। तो हम सिंपली एक लाइन में लिखेंगे करंट इन नाइन ओम रेजिस्टेंस और उसके बाद लिखेंगे वो वैल्यू कितनी थी हमारी आई टू, और आई टू की वैल्यू हम लोग ने निकाली है टू पॉइंट एट नाइन एम्पियर। तो इस तरीके से बहुत सिंपली जो है हमको आंसर जो है मिल जाएगा। तो बहुत सिंपल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन भी जो है ना आपका अट्ठारह उन्नीस का जो है पूछा हुआ है ना, ऑड सेम अट्ठारह उन्नीस का ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो इसमें आपको जो है घबराना नहीं है, बहुत आसान आसान और सिंपल सिंपल क्वेश्चंस जो हैं पूछे जाते हैं। अगर आप पहली यूनिट अच्छे से तैयार करते हैं तो बड़े आराम से जो है आपके दो न्यूमेरिकल मिल ही जाएंगे पेपर में। और अगर दो न्यूमेरिकल आपका जो है आ जाता है तो सात और सात चौदह नंबर का तो आप बहुत आसानी से कर लोगे, कहीं पे कोई आपको प्रॉब्लम आएगी ही नहीं। तो इसलिए जो है थोड़ी सी मेहनत करेंगे आप, कहीं समस्या नहीं है। अगर आपको लगता है कि कहीं पे कोई समस्या हो रही है आपको, तो आप जो है बिल्कुल कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं, मैं उसको पूरी तरीके से रिजॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए धन्यवाद।